हलो किचन कुई इन किंग्स आज हम बनाने वाले हैं अमिट सरी चोले या फिर चना मसाला एक शौट कट रेसिपी से यानि कि बिल्कुल ही आसान रेसिपी से तो देखने में तो ये चोले बहुत ही मज़िदार और पॉफेक्ट लग रहे हैं और आप इसी रेसिपी एक बार द नहीं टमाटर का मसाला बनाना है कोई मसाला भूनने की कुछ भी जंजट नहीं है इस रेसिपी में लेकिन टेस्ट बिल्कुल परफेक्ट है तो एक बार ये रेसिपी ट्राय करना जरूर बनता है बहुत ही शौट कट चना मसाला की रेसिपी है ये परफेक्ट टेस्ट के सा अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर किजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए देखते हैं आज की रेसिपी चना मसाला बनाने के लिए मैंने एक कप सफेज चोले या फिर चने रात को ही पानी में धोकर के भिगो कर रख दिये थे यहां पर मैंने एक कप छोले लिये हैं, और इनको मैंने दो कर 4 प पानी में विगो दिया था यानि कि जितने हमें छोले लेने हैं, उसका हम चार गुना पानी लेंगे और साथ से आठ खंदे बिगे रहने के बाद छोले हमारे सॉफ्ट हो गए है, फूल गए है तो अब हम इनको पानी के साथ ही कुकर में डाल देते हैं और चने मसाला में रंग लाने के लिए मैं यहां पर यूस कर रही हूँ दो टीवैक्स, मेरे पास टीवैक्स है घर में तो इसलिए मैं टीवैक्स दाल रही हो, अगर आपके पास टीवैक्स नहीं है तो एक छोटे से कॉटन के कपड़े में दो टीसपून चाय की पत्ती आप पोटली बना करके डाल रहे हैं तो इलाइची को भी आप पोटली में ही बान देना पर जब छोले उबल जाएंगे तो हम टीबैक्स के साथ साथ मोटी इलाइची के दानों को भी बाहर निकाल लेंगे और अब मैं इसमें डालना है नमक तो मैं आप एक टीबिल स्पून नमक डाल रही हूँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्णिक नमक अज़ेस्ट कर ले और जैसा कि मैं आपको पहली बता चुकी हूँ कि इस रेसिपी में हम प्यास टेमाटर का तड़का बनापने नहीं भूनेंगे तो यहाँ पर मैंने एक मिक्सर का इंडर जार में तीन मड़े टेमाटर को इसारा मोटा मोटा कार लिया है और साथ ही में हम इस Mixer चार में डाल देते हैं कुछ एक लसन की कलिया और यह हमारा टमाटर और लसन का पेस्ट बनकर तयार है और इस पेस्ट को हम कूकर में छोले के उपर ऐसे ही डाल देते हैं आप ये रेसिपी बस देखते रहें, एक बर आपने ये रेसिपी ट्राई कर ली ना घर में, I am sure आप इसके फैन हो जाओगे, बहुत ही क्विक है ये रेसिपी, और जब एक बार छोले बन करके तयार हो जाएंगे ना, तो कोई जच नहीं कर पाएगा कि ये किसी शॉर्ट कट रेसिपी से बन करके तयार होए है, तो बस छोलों भी हमने टी बैक्स दाल दिये, इलाइची, नमक और टमाटर लसुन का पेस्ट, अब हम कुकर को बन कर देते हैं, और हाई फ्लेम पर हम कुकर को एक सीटी आने तक, फुल फ्लेम तक रखेंगे, और जब एक सीटी आजाए जिसे की छोले सॉफ्ट हो जाए, पर चन्द हम चोलो को रात पर भिगो चुके हैं, और अभी हम इसको अच्छे से सिमसिक पर पकाएंगे, तो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, तो इसलिए मैं इसमें सोडा लो यूज नहीं करती हूँ, और चोलो के उबलने के बाद हम एक शॉट कट तड़का थ्यार करेंगे, बहुत ही बढ़ी आसा, यहां पर मैंने कढ़ाई रख ली हैं गयास पर और इसमें हम डाल देंगे लगबग चार से पांच टेबल स्पून घी, आप चाहें तो ऑईल में में बना सकते हैं, और मैं यहां पर घी उसकर रही हूँ, घी का फ्लेवर ही अलग आएगा चना मसाला में, घी अच्छे से गरम हो गया है तो अब हम फ्लेम को बिलको लो कर देते हैं, और इसमें हम डाल रहे हैं एक टी स्पून जीरा, और साथ ही में डाल देंगे, वन फोर टी स्पून साबुत धन्या, वन फोर टी स्पून हेंग, एक टेबल स्पून अद्रक, अद्रक को मैंने इसरा लच्छा बनाया है, यानि कि थोड़ा सा लंबा लंबा काट लिया है, और हरिमेच को मैंने लंबाई में काट दिया है, मैंने आपर थोड़ी जादा हरिमेच योज़ की है, लगभग 5-6 हरिमेच है यह जिनको मैंने लं तरहम बसाला वैसे तो हम यूशुली सबसे लास्ट में डालते हैं सबजी बनने के बाद पर इसमें मैंने घी में ही डाल दिया है और भी अच्छी खुश हो आएगी आप देखना तो सब चीजों को लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करते है तो तड़का आप तभी बनाएगा जब आपके छोले उबल जाए तो क्योंकि इस तड़की को बनाने के लिए हमें सिर्फ 2-3 मिनट ही चाहिए कुछ भी जंजक नहीं है इसको बनाने में तो उधर हमारे छोले अच्छे से उबल गए है और प्रेशर कुकर में से प्रेशर रिलीस हो गया है अपने आप और यह में नहीं डालेंगे सिर्फ 2 कर्ची छोलो को आप कड़ाई में डाल देजे और अब हम इन छोलो को बिलकुल मैश कर देंगे तड़की के साथ इससे क्या होगा कि जो हमारी छोले की ग्रेवी होगी बहुत थिक रहेगी और बहुत ही टेस्टी बहुत ही मज़ेदार हमारा च अब हम जो कुकर में बचे हुए छोले और पानी है छोलों का उनको भी हम कड़ाई में डाल देते हैं और बस हाई फ्लेम पर हम इनको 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 अच्छे से मिक्स करेंगे तो एक और यह मुझे दूसरी काली लाची दिख रही है इसको पे निकाल देते हैं और अब हम छो मसाला बन करके बिल्कुल तयार होगा और हमारे छोले बिल्कुल परफेक्ली बन करके तयार हो गए हैं तो इन में हम मिला देते हैं थोड़ा सा बारी कटा हुआ हरा धनिया धनिया डालने के बाद मिक्स करेंगे और बस गर्मा गर्म सर्प करेंगे तो कैसी लगी आपको आप हमेशा ऐसी ही चना मसाला बनाएंगे तो इसको एक बार जरूर ट्राइ करना इससे इंस्टेंट चना मसाला मनाने की रेसिपी हो ही नहीं सकती और वह भी इतने अच्छे टेस्ट है साथ तो आप भी जल्दी से अपने घर में ट्राइ कीजिए मुझे कोमें बताईएगा जरूर की आपको एक रेसिपी कैसी लगी ऐसी और इजी टेस्टी और कुइक रेसिपी के लिए आप मेरे चैनल जीना इंदर के चिन को विजिट भी कर सकते हैं आपको और भी बहुत सारी अमेजिंग रेसिपी देखने को मिलेंगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो और बेल आइकन को भी दबार देजी जिसे कि आपके पस मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन या मेसेज भाँच स जाइकन किजिए आपके ग्राइब ले चैनल पर व्याहिए नई सबर देखने को भी घुबते है आपक душ कि आपको पक भी क From Data